साथियों नमस्कार, आप देख रहे हैं नेशनल जनमंच बलराम कुमार के साथ। इस वक्त हम औरंगाबाद जिले में हैं और औरंगाबाद जिले में औरंगाबाद में तो औरंगाबाद का वार्ड नंबर 29 में, चूँकि वार्ड नंबर 29 के में तीन कैंडिडेट खड़े हैं, इसमें किस मुद्दे से को लेकर के चुनाव में आए हैं, क्या करना चाहते हैं, क्या नाम है
वार्ड पार्षद का ये
मेरा नाम सुमन देवी, वार्ड नंबर उनतीस, पति का नाम राजेश चौधरी, धर्मशाला चौक, औरंगाबाद।
आपका? जी। हाँ। अच्छा। हाँ, आपका क्या मतलब उद्देश्य है चुनाव लड़ने का?
मेरा यही उद्देश्य है कि शिक्षा, मेरा वार्ड शिक्षा के नाम पर बहुत पिछड़ा हुआ है।
हम्म। हाँ।
मैं शिक्षित महिला हूँ, मैं चाहती हूँ कि शिक्षा के नाम पर लोग मुझे चुन रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म। हम्म।
मैं यही चाह रही हूँ कि इन लोग का भी बाल बच्चा जो है, इन लोग का भविष्य बने।
हम्म। हम्म। हम्म।
स्कूल है प्राइमरी स्कूल, उसमें भी पढ़ाई ढंग से नहीं होता है।
हम्म। हम्म।
उस स्कूल में मैं चाहती हूँ कि ग्रेजुएशन टीचर रहे, नहीं भी रहे तो मैं प्रतिदिन एक घंटा क्लास लूँगी ताकि इन लोग के बच्चा का भविष्य बने।
हम्म। हम्म।
जब तक इन लोग शिक्षित नहीं होंगे तब तक विकास नहीं हो सकता है।
तो वादे तो लोग बहुत करते हैं, हर बार वादा, सिर्फ वादा, वादा होते रहता है, काम कुछ नहीं होता है। क्या कहेंगे आप इस पर?
हर बार वादा होता है, लेकिन मेरा कहना है कि पाँच साल जाने में कोई टाइम नहीं लगता है।
हम्म हम्म।
आप लोग पाँच साल देखिए, अगर परिवर्तन नहीं हुआ तो आप लोग हमको परिवर्तन कर दीजिएगा।
पाँच साल तो बहुत समय होता है, छोटा समय थोड़े है।
मेरे पास अगल बगल हैं लोग, आप पूछ लीजिए। ये तो चुनाव एक अलग मुद्दा है, इससे पहले मेरा व्यवहार क्या है, हम इन लोगों के प्रति कैसा व्यवहार करते हैं, ये लोग हमको चुन रहे हैं नहीं।
हाँ। हम्म।
सारा कैंडिडेट है कि दस गो लोग के साथ चलता है। मैं अकेले महिला होकर के पूरे वार्ड में जाके मिल के सबसे आती हूँ।
हम्म।
यहाँ पर दो चार लोग हैं, इन लोग से पूछ लीजिए मेरा व्यवहार क्या है, कैसा है, क्या है।
हम्म। हम्म।
मैं जो कहती हूँ करती हूँ।
अभी तक लगातार चुनाव होते रहा है, लोग जीतते आए हैं और उन लोगों से क्या आप भिन्न काम करेंगे?
मैं उन लोग सबसे पहले मैं शिक्षा का कारण बनूंगी, सबसे पहले शिक्षा का कारण बनूंगी, इसलिए कि शिक्षा के ही अभाव में जितना पिछड़ा हुआ है शिक्षा के अभाव में ही है।
हम्म। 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 हम्म।
सब मेरा सबसे पहला मुद्दा है शिक्षा, दूसरा है नल जल, तीसरा है इंदिरा आवास, गरीब लोग को इंदिरा आवास नहीं है, और चौथा है रबड़ रोड। मैं चाहती हूँ कि हर घर नल जल, रबड़ रोड हो, शिक्षा हो।
आपके इलाके में आपके जो वार्ड नंबर है उनतीस है, उनतीस वार्ड नंबर में हम उधर गए, भुइया टोली की तरफ गए, तो वहाँ का जो लोग हैं काफ़ी जो है से पिछड़े हैं, काफ़ी माने उन लोग के आदमी आभास नहीं है, मानव होने का आभास नहीं है, तो तमाम उन लोगों के लिए आप क्या करेंगे?
उन लोग को देख के ही हमको क्रश होता है।
हम्म।
मैं उन लोग को जब देखती हूँ मुझे बहुत तरस आती है।
हम्म।
मैं उन लोग से बार बार रिक्वेस्ट करती हूँ कि एक बार मुझे आप लोग ला के तो देखिए।
बोलिए।
अगर इन लोग कह रहे हैं कि नहीं आपको हर हाल में हम लाएंगे, जनता का मुझे पूर्ण समर्थन है।
हम्म।
मैं अकेले घूम के देखी हूँ, मुझे अब बहुत उम्मीद है, हंड्रेड से ज़्यादा उम्मीद है कि अब इस बार मैं आऊँगी।
हम्म। आप क्या करना चाहेंगे और किस तरह से काम करेंगे?
मैं अपने आप पर निर्भर होकर काम करूँगी, ना कि पति के सहारे चलूँगी। मैं शिक्षित महिला हूँ और मैं इतना जानती हूँ कि जो अदरी नदी का बात कर रहे हैं, वहाँ पर लोग बहुत अशिक्षित हैं।
हम्म हम्म
अशिक्षित होने के कारण ही उन लोग का ये स्थिति है। मैं चाहती हूँ कि उन लोग के बाल बच्चा को शिक्षा का व्यवस्था करूँ। अगर उन लोग को नहीं है तो मैं अपने से उन लोग को कॉपी किताब जो भी होगा, मैं जितना होगा अपने से मैं प्रयास करूँगी कि उन लोगों को किसी तरह से शिक्षा में आगे बढ़ा देना है।
आप समय निकाल कर कभी जाते हैं उस इलाके में?
हम मैं हमेशा एक महीना दो महीना पर हमेशा जाते हैं।
ये थे सुमन जी और वार्ड पार्षद के चुनाव लड़ रहे हैं और इनको भरोसा है और ये कह रहे हैं कि इनका हम जो है जब चुनाव जीतेंगे तो हम इस वार्ड का जो समस्या है उसको दूर करेंगे, शिक्षित बनाएंगे।
मेरा ये भी कहना है, ज़्यादा नहीं, इस वार्ड में तीन कैंडिडेट हैं और पब्लिक है जो जनता है, तीनों को बैठा ले और तीनों से तर्क कर ले, जो अच्छा लगे उनको एक तरफा होकर वोट दे दे।
हम्म।
और चाहे तीन जेंट्स हैं, तीनों जेंट्स को बैठा ले, जो सही लगे उनको चुन ले। मेरा यही कहना है।
तो इनका <clears throat> लगातार जो है ये बता रहे हैं अपने माध्यम से, दावा कर रहे हैं मैं काम करूंगी और तमाम लोग करते हैं, ये भी करने हैं। अब जनता को चूँकि वोट देना है तो सोच समझ करके देना है। क्यों? क्योंकि कैंडिडेट को हम जब तक जानेंगे नहीं, समझेंगे नहीं, परखेंगे नहीं, तब तक अगर हम वोट करते हैं तो समझ लीजिए हमारा ज़िंदगी के साथ में हम खिलवाड़ कर रहे हैं, अपने बच्चों के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं, अपने आने वाली पीढ़ी के साथ खिलवाड़ कर रहे हैं। तो तय आपको करना है। हम और लोगों से बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
शांति देवी।
तो आप जो है से आपके वार्ड में लगातार चुनाव होते रहा, इस बार किनको वोट करेंगे?
हम इनके देबै सुमन देवी।
क्यों इनको वोट करेंगे? और भी कैंडिडेट हैं।
ई वो करे दहूँ सबके हमरा ई बेचारी अच्छा आदमी है।
हम्म
हमरा ना पानी के ठीक हवा ना घर के ठीक हवा कुछ ना वो ना हमरो ना।
हम्म हम्म
हाँ बहुत ही जय तीनों तुरी जीतलक ना देलक।
अरे वृद्धा पेंशन नहीं मिलता है?
ना ना।
वृद्धा पेंशन ना।
हाँ कुछो ना मिला है बाबू गरीब आदमी ही।
हम्म तो आपका उम्र कितना हो गया?
साठ से कम होइत होतै कुछो गरीब आदमी के जीते थे तो कुछ करे थे ये नहीं गरीब आदमी के तो काहे आदमी करतै।
हम्म हम्म
यही बात हवा दिक्कत हवा गरीब आदमी के।
हम्म हम्म तो इस बार अ, अ, शिक्षित उम्मीदवार को चुनने का आप संकल्प ले लिए हैं।
हाँ इनके।
हम्म तो अभी तक बहुत चुनाव हुआ, काफ़ी लोग वादा भी करते होंगे, आप लोग तो बुजुर्ग हैं, बहुत लोगों को देखा है आपने, परखा है, समझा है, तो काम नहीं हुआ फिर भी।
देख ले बिल्कुल। हाँ ना ना कुछो ना।
आपका तो तजुर्बा है, काफ़ी लोगों को देखा है, ये भी वादा करके मुकर जाएंगे तब क्या करेंगे?
कुछो ना कहलक बाबू। ना ना ई करता थी ई करता थी।
हैं? आपको भरोसा है?
हाँ हाँ पूरा भरोसा है।
पूरा भरोसा है।
हाँ पूरा।
तो लोगों का दावा है कि काम करेंगे, अच्छे कैंडिडेट हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा नाम है माधुरी देवी। हम उनतीस वार्ड से बोल रहे हैं।
हम्म हम्म
हमें सुमन देवी को हमें जिताना है।
हम्म
बहुत उम्मीदवार महिला है ये, सबका समेट कर लेकर चलती है।
हम्म।
ये बहुत कर्ज करता है सबको समझ बहुत इनमें बहुत सारा खूबियाँ हैं, सबको लोगों को देख के समझ कर चलने वाली है, गरीबों को सहायता करती है ये, सहायता करती है।
क्या इनमें खूबियां हैं? सहायता करती हैं, झूठ नहीं ना बोल रहे हैं आप?
झूठ नहीं बोल रहे हम।
हम्म
आज जाकर टोला मोहल्ला गांव नगर में जाकर पूछ कर देख सकते हैं आप हमने वार्डे वार्डे में तो ये महिला शिक्षित है।
हम्म हम्म। तो हम लोग घूमते हैं तो पूछ ही लेंगे।
हाँ पूछ लीजिएगा, हम लोग झूठ नहीं बोलते।
कुछ खिला पिला नहीं ना दिया आपको?
नहीं नहीं ऐसा बात नहीं है, हम लोग खिलाई पिलाई गए हमने ऐसा नहीं है, बहुत उम्मीदवार महिला है, इनको हम लोग का सुमन को जिताना है, आपको जिताना है।
हैं? हाँ, इस बार जिता देना है। बहुत सारा चुनाव हुआ, लोग बहुत वादा किए हैं और ये जो आपका वार्ड है उनतीस वार्ड, काफ़ी पिछड़ा हुआ इलाका दिखा, तो आप लोग हम्म
हाँ पिछड़ा हुआ हाँ, इसलिए हम लोग सोच रहे हैं कि आगे कुछ महिला ऐसा ला सके हमें तो हम लोग को परिस्थिति बदल सकते हैं सब है।
हम्म।
पढ़ी लिखी नहीं आएगी।
जब तक पढ़ लिख नहीं आएगी महिला तब सब कुछ होने वाला है नहीं।
सुमन जी पढ़ी लिखी हैं, आपको पता है?
पढ़ी लिखी है, पता है मुझे।
आप कितना पढ़ी लिखी हैं?
हम हैं मैट्रिक तक पढ़े हैं, दस तक।
चलिए, तो अ, लोग जो है सुमन जी के लिए जिनकी रुझान है, जिनकी बात है, तो काफ़ी इनमें जो है विश्वास, आत्मविश्वास झलकता है कि ये काम करेंगे। कैंडिडेट्स भी हम आप, हमने बात की, आप तमाम लोगों ने देखा है और इस इलाके का जो दृश्य है मैं इस वीडियो में आपको दिखाऊंगा। और चूँकि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं कि हालात बहुत बुरा है, ऐसे हालात में हम तमाम इस नगरवासियों से, इस वार्ड के निवासियों से हम आग्रह करेंगे, सोच समझ करके वोट करें, सुजोग कैंडिडेट को वोट करें जो आपका भविष्य की चिंता करे, जो आपकी समस्याओं को दूर करने के लिए हर वक्त हर समय एकजुट रहे, खड़ा रहे, तत्पर रहे। देखते रहिए नेशनल जनमंच। तमाम दर्शकों को नेशनल जनमंच देखने के लिए धन्यवाद, शुक्रिया। साथियों, नेशनल जनमंच को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन की घंटी को बजाएं।